जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में हमारे पास है यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के इंग्लिश का सिलेबस। और आज की वीडियो में हम दो चीज़ देखने वाले हैं। पहला तो हम सिलेबस देखेंगे और इसके साथ ही ये भी देखने वाले हैं कि आपके पेपर में क्वेश्चंस किस तरह से पूछे जाएंगे, यानी कि कौन सा क्वेश्चन कहाँ पर आएगा, किस क्वेश्चन नंबर पर आपसे पेपर में क्या पूछा जाएगा, सारी चीज़ें हम देखेंगे। और पहले हम देखेंगे कि आपका सिलेबस क्या है, आपको पढ़ना क्या है। उसके बाद हम देखेंगे कि आपको जो आपने पढ़ा है, जो आपने याद किया है, पेपर में आपको लिखना कैसे है। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारा सिलेबस। सिलेबस आपका तीन भाग में बटा हुआ है। पहला होता है प्रोस, दूसरा होता है पोएट्री और तीसरा आपका होता है सप्लीमेंट्री। सप्लीमेंट्री को कहीं पर विस्तार बोलते हैं, कहीं पर ड्रामा बोलते हैं, जो भी आप बोलना चाहें बोल सकते हैं। तो आप देखेंगे कि जो आपका प्रोज है, प्रोज में आपको टोटल आठ क्वेश्चन पढ़ने हैं, आठ चैप्टर्स पढ़ने हैं। पिछली बार सत्तर परसेंट ही आपको पढ़ना था, तो यहाँ से आपको इंटरव्यू भी नहीं पढ़ना था, गोइंग प्लेसेस भी नहीं पढ़ना था, पोइट्स एंड पैनिक्स भी नहीं पढ़ना था, केवल आपको पाँच पढ़ना था। पाँच कौन सा था? Last lesson, lost spring, deep water, rat trap और इंडिगो। पाँच ही आपको पढ़ना था। लेकिन इस बार आपका कोई भी चैप्टर नहीं कटा है, एक भी चैप्टर नहीं कटा है। यानी कि आपको पढ़ना है पूरा का पूरा लेसन और साथ ही अच्छे से इसको तैयार भी करना है। सभी में से कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं। जैसे कि अगर हम देखेंगे तो हम पहला क्वेश्चन जो हमें पढ़ना है वो है द लास्ट लेसन। ये आपका पहला क्वेश्चन नंबर है, पहला चैप्टर। दूसरा चैप्टर है लॉस्ट स्प्रिंग, अनीस जंग का है ये। तीसरा चैप्टर है द रैट ट्रैप, चौथा है द इंडिगो, पांचवा है पोएट्स एंड एंड पैनकेक्स और छठा है interview part one and part two और आठवां आपका चैप्टर है गोइंग प्लेसेस। सभी को आपको पढ़ना है और इन सबको पढ़ने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि एक बार तो जो आपको टीचर पढ़ा रहे हैं उसको अच्छे से पढ़िए। अगर कम समझ में आया है तो आप इसका हिंदी ट्रांसलेशन देख लीजिए या यूट्यूब पर सर्च कर लीजिए the last lesson summary in Hindi, summary आप देख लीजिए। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो एक बार जो हिंदी होती है, जो कई कई किताबें होती हैं कि कई कई बुक्स में ऐसे रहता है, इतने में आपको इंग्लिश लिख कर देगा, इसके नीचे इतने में आपको ट्रांसलेशन करके हिंदी में लिख के देगा। तो अगर आपको इंग्लिश कम समझ में आ रहा है तो आप हिंदी पढ़ लीजिए। अगर आप ऐसा करते हैं, इंग्लिश के साथ हिंदी समझ में आ जाती है, तो ये प्रोस हलवा है, एकदम एक बार में सब आपको याद हो जाएगा। इसके बाद हम पोएट्री पर आएंगे। पोएट्री पर आपको पढ़ना है पांच chapters, my mother at sixty six और keeping quiet, a thing of beauty, road side stand, ये शायद नया चैप्टर जुड़ा हुआ है, और आपका पांचवा है आंट जेनिफर्स टाइगर। ये पांच आपको पढ़ना है चैप्टर।
और इसमें से आता क्या है, तो आता है एक चीज़ जिसको हम कह-, कहते हैं सेंट्रल आइडिया। सेंट्रल आइडिया आता है और सेंट्रल आइडिया अगर आप याद करना चाहें तो कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं, जैसे कि आपका ये पहला वाला है माई मदर एट 66, इसका सेंट्रल आइडिया याद कर लीजिएगा, कीपिंग क्वाइट का याद कर लीजिएगा और ए थिंग ऑफ ब्यूटी का याद कर लीजिएगा। जहाँ तक आशा है इस बार ये वाला द आंट जेनिफर्स टाइगर ये आपका नहीं पूछा जाएगा, तो तीन आप जरूर याद कीजिएगा। आगे हमारा विस्तार है, विस्तार यानी सप्लीमेंट्री। सप्लीमेंट्री में टोटल 6 आपको चैप्टर्स पढ़ने हैं। पहला है द थर्ड लेवल, दूसरा है द टाइगर किंग, फिर है journey to the end of the earth, फिर चौथा है द एनिमी, पांचवा है on the face of it, on the face of it, और छठा है मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड। क्या है? मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड। आपको 6 चैप्टर्स इसमें पढ़ने हैं। और इसमें भी क्या करना है आपको, जैसे कि मैंने बोला कि इसमें आपको सबसे अच्छा तरीका है इसका हिंदी जान लीजिए, एकदम डन है। और इसमें क्या करना है, इसमें आप इसका सेंट्रल आइडिया याद कर लीजिए, ये भी आपका डन है। और इसके बाद क्या करना है, ये पढ़ना है। इसमें आपको हिंदी जानना पड़ेगा, हिंदी तो जानना ही जानना है। उसके अलावा सभी के नाम और प्रमुख घटनाएं आपको इसमें याद करनी पड़ेंगी। जैसे कि टाइगर किंग है तो आपको ये जानना पड़ेगा कि टाइगर किंग कौन था, उसका टाइगर किंग नाम क्यों पड़ा और क्या विशेष बातें थी, उसने किस, कितने टाइगर मारे, किस टाइगर ने उसकी जान ली। तो ये सारी चीज़ें आपको इसमें सप्लीमेंट्री में याद करनी पड़ेंगी। सप्लीमेंट्री में घटनाओं को याद करना पड़ता है क्योंकि इसमें घटनाएं पूछी जाती हैं पेपर में। और जो आपका प्रोज होता है, प्रोज में अगर आप ऊपर ऊपर पढ़ लेते हैं तो एकदम नॉर्मल से क्वेश्चन प्रोज से पूछे जाते हैं। ये थे आपके syllabus. Syllabus मतलब कि क्या आपको पढ़ना है। अब हम देखते हैं syllabus के बाद कि क्या हमसे पूछा जाएगा। तो पूछा जाएगा, सबसे पहला क्वेश्चन एक अनसीन पैसेज आएगा जिसमें कि 4 क्वेश्चन होंगे, 3 नंबर के, टोटल होगा 12 नंबर का क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपकी बुक से नहीं आएगा, आपकी गाइड से नहीं आएगा, ऐसे रैंडमली पूछ लेते हैं। लेकिन यहाँ पर इसमें अच्छी बात ये होती है कि जो 4 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 4 के चारों क्वेश्चन के आंसर आपको इसी अनसीन पैसेज में मिलते हैं। अगला क्वेश्चन आपका होता है आर्टिकल। आर्टिकल आप सभी को पता है, आर्टिकल लिखना होता है। उसके बाद लेटर आता है लिखने के लिए, या फिर इसमें एप्लीकेशन भी देते हैं। यहाँ पर एप्लीकेशन का नाम जिक्र नहीं किए हैं, इसमें इस बार बोला गया है letter to the editor, complain, complain letter. Complain letter को ही मेजरली हम एप्लीकेशन बोलते हैं, अगर कोई एप्लीकेशन किसी खिलाफ देता है, लेकिन कंप्लेन लेटर अलग होता है, एप्लीकेशन में थोड़ा डिफरेंस होता है। तो लेटर आपको पढ़ना है, उसके बाद कंप्लेन लेटर, बिजनेस लेटर, 3 चीज़ें करनी है। और इसके अलावा 2 चीज़ें दी गई हैं, बुकिंग और कैंसिलेशन, मेकिंग इंक्वायरीज ई यानी कि मुख्य रूप से अगर आप ये एडिटर को आप पढ़ लेते हैं, कंप्लेन लेटर पढ़ लेते हैं, बिजनेस लेटर पढ़ लेते हैं, आपका काम चल जाएगा इतने में। छठा आता है जो हमारा होता है ग्रामर पोर्शन। ग्रामर पोर्शन बहुत ही आसान कर दिए हैं, अभी तक बहुत ही कठिन होता था, लेकिन अब पांच क्वेश्चन आपसे इसमें दिए रहेंगे जिनमें आपको ऑप्शन दिए जाएंगे। ऑप्शन मतलब पूछेगा कि इस शब्द का एंटोनिम क्या है, चार ऑप्शन दिए रहेगा, एक पर आपको टिक कर देना है। बोलेगा इनमें इसका साइनोनिम क्या है, चार ऑप्शन दिए रहेंगे, एक पर आपको टिक कर देना है, काम खत्म। पहले आपको लिखना पड़ता था, याद करना पड़ता था, लेकिन अब केवल आपको टिक कर देना है। पांच क्वेश्चन टिक करने के लिए रहेगा, पांच क्वेश्चन में आपको लिखना पड़ेगा। क्या करना है, ten questions MCQ and very short type question, यानी पांच एमसीक्यू रहेगा, पांच शॉर्ट टाइप आंसर क्वेश्चन रहेगा। इसमें आएगा narration, synthesis, transformation, syntax, vocabulary, उसके बाद idiom phrases, phrasal verb, synonyms, antonyms, one word substitution, substitute और क्या होता है, होमोफोन्स होता है। अभी इसमें पांच चीज़ें क्या आती हैं जो कि हमें आती हैं, क्या कहते हैं उसके लिए टिक करने के लिए। सिनोनिम्स में आपको टिक करना है, एंटोनिम्स में टिक करना है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में टिक करना है। उसके बाद फ्रेजल वर्ब, यहाँ से ईडियम एंड फ्रेजेस में आपको टिक करना है। इसके बाद एक और होता है, ये शायद होमोफोन्स आता है, इसमें भी आपको टिक करना होता है। पांच क्वेश्चन आपके टिक करने से काम चल जाते हैं, जो कि होते हैं दस नंबर के, और दस नंबर का क्वेश्चन आपको लिखना होता है, यानी बीस नंबर का आपको ये पच्चीस नंबर का है, टोटल बीस नंबर का आपसे ये वाला पूछता है, और पाँच नंबर में आपको बोलता है कि आप ट्रांसलेशन कर, लेसन करके दीजिए हमको, ट्रांसलेशन का आपको पाँच नंबर देता है। टोटल पच्चीस का है, जिसमें कि पाँच आपके टिक करने वाले होंगे, मल्टी मल्टीपल टाइप क्वेश्चन होंगे। पांच क्वेश्चन का आंसर आपको लिखना पड़ेगा और एक का आपको ट्रांसलेशन करना पड़ेगा। अब इतने क्वेश्चन हो गए। उसके बाद क्या आता है, दो क्वेश्चन आते हैं शॉर्ट टाइप के आपके प्रोज से, यानी आठ नंबर और सात नंबर के आते हैं क्वेश्चन, एक लॉन्ग आंसर आता है। दो एक तीन क्वेश्चन आपका आएगा किससे, प्रोज से तीन क्वेश्चन आएगा, तीनों क्वेश्चन का वेटेज होगा पंद्रह नंबर, यानी कि पंद्रह नंबर में आपका सात चैप्टर पढ़ेंगे, पंद्रह नंबर मिल जाएगा। पोइट्री में मैंने बोला आपको कि कुछ नहीं आता है, सेंट्रल आइडिया आती है और एक स्टैंजा दे देते हैं कभी कभी, तो एक्सट्रैक्ट करना पड़ता है। यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, three very short type answer questions based on given poetry extract. तो ये स्टैंजा होता है, उसको आपको क्या करना पड़ता है, एक्सट्रैक्ट करना पड़ता है, छः नंबर का होता है। और एक आपका आता है सेंट्रल आइडिया। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है कि यहाँ पर जो हमें स्टैंजा मिलता है एक्सट्रैक्ट करने के लिए, वो आपको आपकी किताब में नहीं मिलेगा, यानी कि आपको पेपर में पढ़ना है, उसी स्टैंजा में आंसर दिया रहेगा, उसी में पढ़ना है, उसी में लिखना है और आपको छः नंबर लेकर वहीं से जाना है। सेंट्रल आइडिया हो गई। विस्तास में भी आपको कितने नंबर का है, पंद्रह नंबर का है।
पंद्रह नंबर यानी कि आपको क्या करना है, दो क्वेश्चन है आपके शॉर्ट टाइप आएंगे और एक क्वेश्चन लॉन्ग टाइप आएगा। अच्छी बात यह है कि केवल दो क्वेश्चन नहीं पूछता है, क्वेश्चन पूछेगा तीन जिसमें से आपको दो करना पड़ेगा, लॉन्ग में दो पूछेगा जिसमें से आपको एक करना पड़ेगा। तो आपके पास हमेशा ऑप्शंस रहेंगे, आप चाहे ए कर लें चाहे बी कर लें, जो आपको आसान लगे वो क्वेश्चन का आंसर आप कर सकते हैं। फिर यहाँ पर देखेंगे विस्तार हो गया और यहाँ पर ये सारी चीज़ें दे दिए हैं, यानी कि जो आपका विस्तार है ये ग्यारहवां क्वेश्चन, ग्यारहवें के बाद आपका लिखने का काम ख़त्म, आपका पेपर यहीं पर ख़त्म हो जाएगा। टोटल पूर्णांक आपका रहेगा सौ नंबर का, सौ में से जितने आप करेंगे उतने नंबर आपको मिल जाएंगे। फिलहाल अभी एक वीडियो आने वाली है, अगली वीडियो जहां तक है वही रहेगी कि इंग्लिश के पेपर में 90 नंबर कैसे पाएँ। इसको अगर आप देखना चाहें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, या फिर आपको चैनल पर जाएंगे, चैनल पर आपको ये वीडियो मिल जाएगी। दोनों में आप कोई भी देख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था, हम मिलेंगे इसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।